हाँ तो नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसी चल रही है आप लोगों की बोर्ड परीक्षा की तैयारी? हम उम्मीद करते हैं बहुत अच्छी चल रही होगी, ठीक है ना। सभी बच्चे इस चीज़ को लेकर कंफ्यूजन में हैं और वो मुझसे जानना चाहते हैं कि महोदय आपको क्या लगता है कि हमारा जो वर्ष 2024 का बोर्ड एग्जाम होने वाला है, चाहे वो 10th क्लास का हो या ट्वेल्थ क्लास का हो, इसका एग्जाम पैटर्न कैसा रहने वाला है। बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है <laughs> कि सर एग्जाम पैटर्न जो कोरोना काल में आया था कि डबल Objective वाला, क्या यही हमारा जो है 2024 के पेपर में रहने वाला है या इसको बंद करके कोई नया पैटर्न आने वाला है। तो प्यारे बच्चों, हम इस वीडियो में आपको पूरी तरह से बताएंगे कि क्या हमारा पैटर्न इस बार 2024 में रहने वाला है। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे बच्चे, और इस वीडियो को पूरा देख करके अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ठीक है। ये बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है, आप ही ऐसा नहीं हो जिसके मन में डाउट है, आपके मन में ही नहीं सबके मन में डाउट है। तो बच्चों चलिए मैं आपको बताता हूं कि इसका आ, क्या आ, मतलब कि रूल होने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहली बात करते हैं कि प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, पहले जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे मैथ में 100 Objective आते थे जिसमें हमें 50 बनाना था, हिंदी में भी 100 आते थे बनाना 50 था, संस्कृत में भी 100 आते थे बनाना 50 था, साइंस 80 था, 80 आता था बनाना 40 था हमें, 80 में से हमें कितना बनाना था, 40 बनाना था, और बच्चों यहाँ पर भी 80 में से हमें 40 Objective. ये हमारा Objective का मामला होता था पहले, बोलो हाँ या ना, ठीक है ना, यही हमारा पूरा मामला था। अब बच्चों के मन में डाउट है कि हो सकता है सर 60 आ जाए जिसमें से हमें 50 बनाना हो, 48 आए जिसमें 40 बनाना हो। तो प्यारे बच्चों इस बार का जो पैटर्न रहने वाला है, जहां तक मुझे पूरा यकीन है उसको कि प्यारे बच्चों ये ये जो पैटर्न ये हमारा रिपीट करेगा, ये पैटर्न हमारा रिपीट करेगा, यानी कि जो पहले था सेम टू सेम यही रहेगा। अब आप मुझसे पूछोगे महोदय कि ये कैसे संभव है, तो देखिए अभी <coughs> हाल फिलहाल में सेंटअप एग्जाम हुआ था बच्चों ट्वेल्थ क्लास का, 10th क्लास का भी सेंटअप नहीं हुआ है, और जैसे 10th का सेंटअप होगा तो हम लोग को समझ में चीजें आ जाएंगी। और कई बार बच्चों सेंटअप में जो होती है उसके अलावा भी कुछ हो जाता है, ठीक है ना, लेकिन लगभग लगभग चांस है हमारे पूरे कि जो सेंटअप एग्जाम है बच्चों, अभी जो हमारा ट्वेल्थ का जो सेंटअप एग्जाम हुआ उसका जो पैटर्न था वो उन्होंने 2023 को फॉलो किया, यानी जो 2023 का पैटर्न था सेम सेम पैटर्न को उसमें फॉलो किया गया। तो प्यारे बच्चों यहां तो ये पूरा तरह से ये क्लियर हो गया कि ट्वेल्थ क्लास में जो पहले वाला पैटर्न था, यानी कि दुगने प्रश्न पूछे जाएंगे, 100 प्रश्न में से आपको बनाने कितने हैं, 50 बनाने हैं। ये वाला मामला ट्वेल्थ क्लास में ये क्लियर हो गया। अब एक बात आप खुद सोचो कि अगर ट्वेल्थ क्लास में ये क्लियर हो चुका है कि सेंटअप में डबल प्रश्न दिए गए, तो बच्चों 10th क्लास में भी 100% यही होने वाला है, ठीक है। तो मुझे लगभग प्यारे बच्चों I am 90% sure I am 90 percent sure बच्चों कि आपका जो पेपर 2024 का होने वाला है उसमें 100 Objective रहेंगे, है ना, और उसमें से 50 आपको बनाना है, और जो 80 वाले हैं 80 रहेंगे जिनमें से 40 आपको बनाना है, और इस प्रकार से आपको सब्जेक्टिव में भी इस तरह से आपको दिया जाएगा, ठीक है। ये प्यारे बच्चों हमें पूरा का पूरा। अब देखिए, अब लेकिन जनरल 100 परसेंट श्योर आप कब हो सकते हैं, मैं 90 परसेंट हूं, 100 परसेंट श्योर आप कब हो सकते हैं, जब प्यारे बच्चों <clears throat> जब क्या है कि बोर्ड के द्वारा कोई ऑफिशियल जानकारी दिया जाए, ऑफिशियल ऑफिशियल जानकारी, ठीक है। तो हमारे और आपके बोलने से हमारा पैटर्न चेंज नहीं होता है, पैटर्न चेंज तब होता है जब आधिकारिक तौर पर कोई ट्वीट आता है, ठीक है। तो बच्चों हम एक अंदाजा आपको बता रहे हैं कि 2023 का पैटर्न फॉलो कर रहा है, है ना, किया गया है ट्वेल्थ के सेंटअप एग्जाम में, यही सेम टू सेम फॉलो होगा मेरे बच्चे हमारे बोर्ड एग्जाम में, ठीक है ना, टेंथ वाले में भी और ट्वेल्थ में भी, ठीक है। तो अभी तक आप यही समझिए कि आपके डबल प्रश्न रहेंगे। अगर ऐसा नहीं होने का चांस 10 परसेंट है, अगर नहीं होता है फिर भी कोई दिक्कत नहीं। ये ना ऐसा प्रश्न बच्चों बच्चे के मन में आज से नहीं, ये 2022 के पेपर में भी बच्चे पूछते थे महोदय कैसा रहेगा, 2023 में भी बच्चों के मन में ये सवाल था और ये 2024 में भी ये सवाल बच्चों के मन में है। और प्यारे बच्चों आपको जानकर हैरानी होगी कि 22 में भी हमारा पैटर्न डबल वाला था, यानी कि दो गुने प्रश्न आते थे 23 में भी। तो प्यारे बच्चों पूरा उम्मीद है कि 24 में भी आएंगे। अगर नहीं आएंगे तो सबके लिए नहीं आएंगे, ऐसा नहीं कि सिर्फ आपके लिए कोई अन्याय होगा, जो होगा वो सभी बच्चों के लिए, ठीक है। तो यही इन्फॉर्मेशन था। आप लोग बहुत ही ज़्यादा हमें कमेंट कर रहे थे हर जगह कि सर कितने Objective रहेंगे, तो डबल Objective रहेंगे, इसकी 90 प्रतिशत चांस है बच्चों, आप लोग बिल्कुल भी चिंता ना करें, ठीक है। अब आपके मन में कोई डाउट्स वगैरह आप लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। इसलिए Objective को कम मत समझिए मेरे बच्चे। अगर आपका सपना, अगर आपका सपना 450 है, ठीक है, तो मेरे बच्चे 450 अगर आपका सपना है तो आपको पता होना चाहिए कि 230 Objective टोटल पूछे जाते हैं और स्कूल से हमें मिलता है लगभग 38 नंबर। तो टोटल अगर हम 230 में से 230 लाते हैं तो मेरे बच्चे आप जान के देखो दो सौ अड़सठ नंबर सिर्फ हम आसानी से ला सकते हैं और 300 नंबर में तो फर्स्ट डिवीजन होते हैं, ठीक है। तो Objective का अहम रोल है, Objective को आप कम मत समझिए, इसलिए Objective को बारीकी से पढ़िए, हर बुक के Objective को बहुत बारीकी से पढ़िए। सिलेबस हम पढ़ा दिए हैं, उसका रिवीजन वगैरह करते रहिए बच्चों, ठीक है ना। अब ध्यान दीजिए, जो बच्चे हमारा नोट्स वगैरह देखो, इसमें क्या है, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है Objective क्लियर करने में, कि आप वीडियो को बार बार नहीं देख सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास नोट्स है प्यारे बच्चों तो आप उस नोट्स के माध्यम से बहुत जल्दी अपनी तैयारी पूरी कर सकते हैं। तो जो नए छात्र हैं, जो दिशा को हमें अभी तक नहीं जुड़े हैं दिशा के एप्लीकेशन पर या कोर्स वगैरह नहीं परचेज किए हैं, तो आप लोग प्यारे बच्चों इस कोर्स को ले सकते हैं। और देखिए इसमें प्यारे बच्चों आपका बहुत फायदा है। ड्रीम 450 प्लस कोर्स है, इसमें आपको क्रैश कोर्स वगैरह सब कुछ।
शुरू से लेकर अंत तक के नोट्स मिलते हैं, panel PDF, video, live classes सब कुछ मिलता है, ठीक है ना। और प्यारे बच्चों इसकी फीस कितनी है? मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। कितनी है? चार सौ निन्यानवे रुपये फीस है। अगर बच्चों आप इस वीडियो को ऑफर के टाइम में देख रहे हैं, अगर आप इस वीडियो को ऑफर के टाइम में देख रहे हैं तो जो ऑफर बच्चों चल रहा होगा इस समय वो ऑफर आपको मिलेगा। अगर मान के चलो कि ये वीडियो कभी आप ऑफर के टाइम में देख रहे हैं तो कुछ छूट वगैरह हुआ तो आपको मिलेगा, ठीक है। तो जो बच्चे नए हैं इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं और इस पर आप पेमेंट वगैरह करके या फिर प्ले स्टोर से जाके Disha Online Classes ऐप को डाउनलोड करके वहां से प्यारे बच्चों आप लोग बहुत आसानी से कोर्स को परचेस कर सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग बताइए अपनी राय बच्चों कमेंट बॉक्स में, जो भी लिखना आप लिखेंगे। मेरा प्यारे बच्चों पूरा ऐसा मानना है, नब्बे प्रतिशत मैं अपने तरफ से हूं कि एग्जाम पैटर्न फिर से रिपीट करेगा और जो पिछले वर्ष हुआ था सेम टू सेम वही रहेगा। धन्यवाद बच्चों, अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ ऐसे ही बहुत ही शानदार टॉपिक के साथ।